हेलो गाइस, मैं t.k sinha आज आप लोगों के डिमांड पे प्रॉफिट और लॉस चैप्टर लेकर आया हूँ। PROFIT AND LOSS, लाभ एवं हानि, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिससे 2 से 3 क्वेश्चन रहता ही है, चाहे वो NTPC का एग्जाम हो या Ssc का एग्जाम हो, CGL हो, MTS हो, GD हो या टीचर्स वाला एग्जाम हो, हर एक जगह इससे क्वेश्चन रहेगा। और हम लोग इस चैप्टर को एकदम बेसिक लेवल से लेकर चलेंगे, केवल टॉप लेवल के क्वेश्चन को नहीं देखेंगे, स्टार्ट जीरो लेवल से करेंगे, जिससे कि जिनका एकदम खराब है, एकदम जीरो है, उनका भी अच्छा हो जाए और बाद में लेवल धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे। तो ये सीरीज़ थोड़ा बड़ा होगा, तो अच्छे पेशेंसली आप क्लास करेंगे। साथ ही जब मेरा क्लास शुरू हो, पेन और कॉपी लेके बैठेंगे। पेन और कॉपी में यानी जब मैं पढ़ाऊँ तो लिखो, क्वेश्चंस को लिखो और जवाब देने का कोशिश करो, आपका कमेंट भी आना चाहिए। तो देखते हैं PROFIT AND LOSS, लाभ और हानि क्या होता है। प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट कब होता है? तो प्रॉफिट और लॉस के लिए हमको दो टर्म जानना होगा। एक टर्म है सीपी और एक टर्म है एसपी। सीपी मतलब होता है कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस मतलब क्रय मूल्य नहीं, इसका अर्थ होता है लागत मूल्य। हम लोग जो अभी तक पढ़ते हैं क्रय मूल्य, जब क्रय मूल्य के बाद कोई अलग से खर्च न हो तो क्रय मूल्य लागत मूल्य होता है, नहीं तो क्रय मूल्य में अन्य खर्च जोड़ दो, यानी बेचने के पहले तक जो भी खर्च है वो अगर हम जोड़ दें, बेचने के पहले तक जो भी खर्च जो है जोड़ दें तो उसी को लागत मूल्य कहेंगे। और प्रॉफिट और लॉस लागत पर निकलता है, न कि क्रय पर। क्लियर है? हमको लगा कितना, हम 500 में कोई चीज़ खरीद के लाए और जाके लाना पड़ा हमको 100 रुपया लगा, या उसको मरम्मत कराने में 100 रुपया लगा, तो हमारा लागत 500 और 100 600 होगा। यानी जब भी प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन बनेगा तो वो 600 पर बनेगा। तो और दूसरा है एसपी यानी सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस का अर्थ हुआ विक्रय मूल्य, और विक्रय मूल्य तो समझ में आ रहा है कि जिस प्राइस पर हम गुड्स को बेचते हैं वो प्राइस क्या कहलाएगा, विक्रय मूल्य कहलाएगा। क्लियर है? अब देखिए, ये था सीपी, ये है एसपी। तो कब प्रॉफिट होगा, कब लॉस होगा? तो प्रॉफिट तो तब होगा जब हम कम में खरीद कर ज्यादा में बेचें। खरीदे कम में यानी एसपी माइनस सीपी। जब एसपी बड़ा है तो प्रॉफिट, और जब सीपी बड़ा है, ज़्यादा में खरीदे और कम में बेच रहे हैं तो हमारा लॉस हो रहा है।
लॉस समझ में आ गया कि खरीद के लाए हम 500 में, बेच रहे हैं 100 रुपया में, तो लॉस हुआ। लेकिन 100 रुपये में खरीद के लाए और 500 में बेच रहे हैं तो प्रॉफिट हुआ। तो इसके बाद जब निकालना होता है प्रॉफिट परसेंट, तो ये भी होता है profit by CP into 100%। और लॉस परसेंट जब निकालना होगा तो ये भी होता है सीपी पर ही, नीचे गलती से भी एसपी मत लिख लेना, लॉस बाय सीपी इंटू 100%। तो प्रॉफिट परसेंट हो या लॉस परसेंट हो, किस पर निकलेगा? सीपी पर। यानी किसी भी क्वेश्चन में अगर ये दे दे कि एसपी 540 है और सीपी 600 है, तो यहाँ देखकर क्या लग रहा है, पहला क्वेश्चन में हम लोग देखें, यहाँ देखकर क्या लग रहा है कि एसपी छोटा है और सीपी ज़्यादा है, ज़्यादा में हम खरीदे थे तो हमारा लॉस होगा, और लॉस कितना हुआ 600 माइनस 540 यानी कितना 60। और लॉस परसेंट अगर निकालना होगा तो क्या होगा, तो ये 60 बटा 600 नीचे सीपी इंटू 100। तो जब कभी भी लॉस परसेंट निकालना होगा तो नीचे सीपी आया। अगर दूसरा क्वेश्चन देखें, एसपी 560 और सीपी 540, तो अब बताइए अब क्या होगा, एसपी ग्रेटर है तो जब एसपी ग्रेटर होगा तो वैसे केस में प्रॉफिट होगा, और प्रॉफिट कितना हो गया, तो 560 माइनस 540 बराबर 20। अगर प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है तो क्या लिखेंगे, 20 बटा 540 इंटू 100%। तो हम लोग एकदम जीरो लेवल से आगे की ओर बढ़ते चलेंगे। प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, लॉस परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट कैसे निकलेगा, लॉस कैसे निकलेगा। इस चैप्टर में तीन ही चीज तो देख रहे हैं, cost price, selling price, profit या लॉस। क्लियर? आगे देखें एक फॉर्मूला कि सेलिंग प्राइस इंटू 100, यही एक फॉर्मूला ध्यान में रखेंगे, cost price into 100 plus profit percent, और अगर लॉस है तो माइनस एल परसेंट, ऐसे लिख ले।
एक रिलेशन ये कि एसपी दिया हुआ है तो सीपी निकलेगा, सीपी गिवन है एसपी निकलेगा। आपको ध्यान क्या देना है, एसपी है तो सीपी और सीपी है तो एसपी, बस अलग से इससे कोई फॉर्मूला मत ब्रेक करने लगना, ठीक है। तो क्वेश्चन में देखें, अगर कह दे कि एसपी है 520 रुपया, रुपीज 520, और प्रॉफिट परसेंट है कितना, 30%, और क्वेश्चन कह रहा है सीपी बताओ। तो हम लोग कुछ नहीं, यहाँ पे सीपी बराबर देखो ऐसे सीपी बराबर 520 गुना 100 और डिवाइडेड बाई 100 में 30 जोड़ दो 130, कटेगा 4 बार में, आंसर 400। एक एक क्वेश्चन हम लोग उस पर देखते चल रहे हैं कि अगर एसपी है, प्रॉफिट परसेंट है तो कैसे होगा, और एसपी है अगर मान लो 540 और लॉस परसेंट है, क्या है लॉस परसेंट कितना, 10%, और तब अगर क्वेश्चन पूछ रहा है कि सीपी क्या होगा, तो बताइए सीपी क्या होगा, निकालते चलिए आप लोग। जैसे ही हम बताएं क्वेश्चन दें, आप उसको सॉल्व करो। तो क्या लग रहा है, एसपी के साथ तो 100 होगा ही, 540 गुना 100 डिवाइडेड बाई 100 माइनस 10 तो 90, ये हो गया आपका सीपी। 90 से 6 बार में आंसर कितना, 600। तो जब एसपी है, प्रॉफिट या लॉस है तो कैसे निकलेगा हम लोग देख लिए। लेकिन अगर सीपी है मान लो 600 रुपया, रुपये 600, और प्रॉफिट है 20%, क्वेश्चन कह रहा है एसपी बताओ, तो हम लोग क्या जानते हैं एसपी बराबर क्या होगा, सीपी के साथ 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट यानी 120 होगा, डिवाइडेड बाई 100 यानी आंसर 720। ऐसे ही अगर लॉस है तो लॉस लेके चलेंगे, प्रॉफिट परसेंट है तो प्रॉफिट परसेंट लेके चलेंगे। तो इस फॉर्मूला का यूज होगा, इसको आप बहुत अच्छे से याद रखना। गलती से भी एसपी के साथ 100 प्लस प्रॉफिट मत करना, एसपी के साथ 100, सीपी के साथ 100 प्लस पी परसेंट। आपके घर में आप रहना, मेरे घर में मैं रहूंगा। ये नहीं कि एसपी के घर में प्रॉफिट ले जाना, नहीं, प्रॉफिट और लॉस सीपी पर होता है। तो ये जब भी रहेगा तो CP into 100 plus minus profit percent, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एक और मेथड है परसेंटेज मेथड। ध्यान देना, परसेंटेज मेथड क्या है, तो सीपी हमेशा 100% होगा। आप नींद में भी रहो, कोई पूछे सीपी कितना, तो जवाब क्या दोगे, 100%। कितना सीपी, 100%। समझ में आ रहा है। एसपी 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट हो सकता है या 100% माइनस लॉस परसेंट हो सकता है। तो हम लोग अगर सीपी और एसपी का परसेंटेज वैल्यू निकाल लें तो आसानी से निकलेगा। अब ध्यान देंगे, मेरे साथ बोलने का कोशिश भी करेंगे। अगर प्रॉफिट है 20%, मैं बोलूँ सीपी कितना, तो तुरंत बोलेंगे सीपी 100%, एसपी कितना, तो एसपी 120%। प्रॉफिट है तो सीधा आप 100 जोड़ 20 मत लिखना, सीधा 120%। ये अलग बात है, मैं एकदम जीरो लेवल से लेके चल रहा हूँ, लेकिन धीरे धीरे अपने लेवल को आप बढ़ाते चलना, मन लगाना, जहाँ दिक्कत हो फिर बैक करके उसको फिर से देखना। अब बताओ, अगर लॉस है 10% तो केवल ये लॉस 10% है ना, तो बाकी दो चीज खुद से बोल रहा है। क्या क्या बोल रहा है? सीपी 100%, लॉस है तो एसपी 90%। सीपी कितना? तो ये 100% होगा ही, एसपी कितना? 90%। अगर कहीं पर 113% एसपी लिखा है, दूसरी तरफ से सोचे एसपी 113% है, इसका अर्थ क्या हुआ? प्रॉफिट 100 से जितना ज्यादा 13%। अगर एसपी मान लो 88% है, प्रॉफिट करे सेलिंग प्राइस 88% है, तो प्रॉफिट तो नहीं होगा, लॉस परसेंट कितना होगा? तो 100 से जितना कम होगा वो लॉस परसेंट होगा। तो इस ढंग से हम लोग देख करके बता सकते हैं। इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी होगा जो हम लोग कर सकते हैं। जैसे अगर सेलिंग प्राइस मान लो क्वेश्चन कह रहा है एसपी रुपीज 560 है और प्रॉफिट 40% है, क्वेश्चन कह रहा है सीपी क्या होगा। तो फॉर्मूला नहीं, अब हम परसेंटेज मेथड से देख रहे हैं, फॉर्मूला भी बता दिया, कई जगह फॉर्मूला काम करेगा, कई जगह ये काम करेगा, दोनों में जिस पर आपका कमांड हो, जो आसान रास्ता हो उसको लेके चलेंगे। एसपी मालूम है तो एसपी का परसेंट बना लो 140% बराबर रुपीज 560 है। पहला लाइन वो लिखो जिसका वैल्यू दिया है। अगर एसपी का वैल्यू लिखा है तो सामने एसपी का परसेंट दो, अगर सीपी का वैल्यू होता तो सामने सीपी का मान रखते, अगर प्रॉफिट का मान होगा तो सामने प्रॉफिट परसेंट का मान रखें। क्लियर है? अब 140% दिया हुआ है तो 100% कितना सीपी पूछ रहा है, तो 560 बटा 140 गुना 100, ऐसे करके हम लोग 14 140 14 चौका 56, आंसर कितना 400। और भी कुछ क्वेश्चन देखते हैं।
SP rupees 360 और लॉस है 10%। आप लोग अपने अपने कॉपी पे सॉल्व करना शुरू कर दो। सेकेंड लें CP rupees 650, profit 10%, या तीसरा CP rupees 600 और लॉस 20%। मान लो ये तीन क्वेश्चन है, कैसे सोचेंगे? अब जहां पे SP है क्वेश्चन में लिख दो SP बराबर व्हाट या CP बराबर व्हाट। अगर क्वेश्चन में SP दिया हुआ है तो CP निकालो, CP दिया हुआ है तो SP निकालो। तो SP या CP एक निकालना। अब देखो यहाँ SP मालूम है तो CP निकल जाएगा। जब SP या CP मिल जाएगा तो दोनों के अंतर से प्रॉफिट या लॉस निकलेगा। देखें ये 360 है, SP कितना है 360 है। तो जब SP दिया है तो SP का परसेंट सोचिए, SP का परसेंट क्या होगा? तो लॉस है तो 90% बराबर रुपीस 360। तो CP निकालना है यानी 100%। तो क्या लिखते? 360 बटा 90 गुना 100। काटने आपको आता है, काट ले। क्या देखा, SP का मान मालूम था और वो भी लॉस के साथ है तो SP का परसेंट बनाया। यहाँ देखो CP मालूम है तो 100% मालूम है, 100% बराबर रुपीज 650। SP निकालना है यानी 110 पर, चूंकि 10% प्रॉफिट है तो 110% कितना, तो 650 बटा 100 गुना 110। यहाँ CP है 600, लॉस है 20%। क्या मालूम है CP यानी 100% कितना है 600 और लॉस है कितना 20%। तो क्या निकालेंगे 80%। क्या हो जाएगा 600 बटा 100 गुना 80। इस ढंग से कोई भी क्वेश्चन होगा हम लोग प्रॉफिट और लॉस या सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं कुछ क्वेश्चन की तरफ।
सब लोग अच्छे से देखना, बहुत आसान क्वेश्चन और आसान तरीके से निकलेगा, बहुत बड़े में नहीं सोचना है। क्या कह रहा है, 15 वस्तुओं का क्रय मूल्य। मैं यहाँ प्रैक्टिस भी कराते चलूंगा कि हर टाइप का 4-5 क्वेश्चन आपको मिलता चले। 15 वस्तुओं का क्रय मूल्य 10 वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो क्या लिखेंगे, 15 का क्रय मूल्य। देखो वैसे ही लिखो, 15 का क्रय मूल्य मतलब सीपी, 10 का, 10 का मतलब गुना एसपी के बराबर है। ध्यान से देखना, ये सीपी इधर है, इधर से एसपी आएगा, इधर आएगा, इधर ये जो 15 है इधर जाएगा, तो 10/15। सीपी कितना हो गया 10, एसपी कितना हो गया 15। क्या लग रहा है कौन ज्यादा है, एसपी 15 है। बस इतना ही लिखने के साथ आपका समझ में आ गया कि प्रॉफिट कितना, तो 15 माइनस 10 यानी 5, और प्रॉफिट परसेंट अगर निकालना है तो 5 बटा सीपी होता है नीचे 10 इंटू 100%, कितना हो जाएगा 50%। देखिए ऑप्शन में है। अब इस पे सेकेंडों में प्रैक्टिस करते चलना है, देखने के साथ बन जाए। कुछ तो बाद में करते हैं कि 10, देखो सीपी के साथ 10 लगाते उल्टा नाम ही पढ़ लेते हैं, एसपी पढ़ लेते हैं 10, ये सीपी 10, सीपी बाई एसपी, तो ये क्या हो गया इधर 10/15, सीपी हो गया 10। आगे देखें, और यहाँ देखो कैसे मैं बता रहा था, 15 का सीपी, तो उल्टा नाम सोच लिए, 15 को एसपी सोच लिया, और इसको क्या सोच लिया, इसको सीपी सोच लिया। बस डायरेक्ट 5/10 गुना 100। और भी कुछ क्वेश्चंस है, हम लोग आगे देखते हैं। 25 का सीपी 20 के एसपी के बराबर है, अच्छे से देखेंगे। अगर ऐसे लिखते रहे तब तो दिक्कत है। आर्टिकल मेथड से आर्टिकल को उल्टा सोच सकते हैं, या 25 का, अभी हम लोग थोड़ा प्रोसेस से ही लिखते हैं, सीपी 20 के एसपी के बराबर है, ये दिया हुआ है, तो बस सीपी इधर एसपी ले आओ, इधर 20 है नीचे 25 ले जाओ, तो प्रॉफिट परसेंट क्या नजर आ रहा है, 5/20 इंटू 100%। आंसर निकालो, फटाफट निकालते चलो, रिप्लाई करो कमेंट बॉक्स में जाके, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत इजी है। और जब मैं बता, और ये चैप्टर एंड भी इतना ही इजी से होगा, बशर्ते आप बार बार उस वीडियो को देखें और उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। अगला क्वेश्चन देखें, 50 संतरे का लागत मूल्य 40 के विक्रय मूल्य के बराबर है। 50 गुना लागत सीपी बराबर 40 गुना एसपी, बाकी उल्टा हो जाता है। देखो सीपी एसपी, तो ये 40 ये 50, चाहो तो काट दो, तो प्रॉफिट परसेंट फिर निकलेगा कितना, 1/4 गुना 100। एकदम देखने के साथ ऐसे क्वेश्चन बताएंगे। आइए NTPC वगैरह में ना इस टाइप का क्वेश्चन मिलेगा, GD में ऐसा क्वेश्चन मिलेगा। आगे देखिए 18 का CP, यानी अगर स्पीड में बनाए तो ये CP के जगह हम लोग SP सोच लें, बार बार बता रहे हैं, और SP के जगह CP सोच लें, यानी डायरेक्ट लिख लें क्या, SP 18 और CP कितना 15, तो प्रॉफिट कितना या प्रॉफिट परसेंट डायरेक्ट निकाल दो तो 3/15 गुना 100। अगला क्वेश्चन ऐसा ही है, नहीं थोड़ा अंतर है। लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात दिया हुआ है, देखो है चीज सेम, CP SP, ये रेशियो दिया हुआ है कि CP है 5 और SP है 4, बस कुछ नहीं, ये दिमाग से हटा दो, अनुपात है तो क्या हो गया, चीज तो वही है। अब देखो SP छोटा है तो लॉस होगा, और लॉस परसेंट कितना, तो 1 बटा नीचे CP ही होगा बटा 5 गुना 100, 1/5 गुना 100। अगला क्वेश्चन देखें, ये भी रेशियो है। अब बताओ CP और SP का, CP है कितना 5 और SP है कितना 9। पढ़ने के साथ जवाब दे दो, प्रॉफिट कितना आ गया 4, प्रॉफिट परसेंट क्या हो जाएगा 4/5 इंटू 100। एक वस्तु के लागत मूल्य और विक्रय मूल्य, लागत है 5, ये 9, अंतर हो गया कितने का, 4 का, तो 4 बटा CP 5 into 100। Option में गलत है, ऑप्शन सही कर लेंगे, मान लो ये 80% है। अगला देखें, फिर देखो थोड़ा थोड़ा चेंजिंग आ रहा है क्वेश्चन में, थोड़ा थोड़ा टाइप चेंज हो रहा है, लेकिन हम लोग देखने के साथ बताएंगे। क्या कर रहा है, विक्रय मूल्य उसके लागत मूल्य का 8/5 है, SP जो है उसके लागत मूल्य यानी CP का 8/5 है। पहला राउंड में तो जो दिया हुआ है वो लिख लो, दूसरे राउंड में सोचो कि देखने के साथ कैसे हम बताएं। अगर हम x वगैरह मानने लगे तो फंस जाएंगे। देखो जो डिनोमिनेटर है ना वही CP मान लो, तो माना CP कितना 5, तो 5 5 कट जाएगा, तो SP कितना 8, तो प्रॉफिट कितना होगा 3, तो प्रॉफिट परसेंट कितना, तो 3/5 गुना 100। कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ रहा है?
सेम क्वेश्चन, लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात, यानी सीपी कितना है 10, एसपी कितना है 11, प्रॉफिट परसेंट कितना 1/10 गुना 100। तो बहुत आसानी से बन रहा होगा। जो लोग एकदम जीरो हैं, खासकर उनके लिए प्रैक्टिस के लिए ऐसे क्वेश्चन का कलेक्शन मैंने किया है कि उनको भी मन लगने लगे और आगे हम लोग सिलेबस लेकर बढ़े। एक और क्वेश्चन देखो, 9 number, price of refrigerator and television set are in ratio 5:3। एक रेफ्रिजरेटर और टेलीविजन सेट की कीमत रेफ्रिजरेटर are और टीवी टी रेशियो है 5 और 3, मतलब रेफ्रिजरेटर 5x है और टीवी 3x है। रेफ्रिजरेटर की कीमत टीवी से 5500 अधिक है, मतलब 5x minus 3x बराबर क्या लिख सकते हो 5500, यानी 2x बराबर 5500। तो x बराबर भाग दे देंगे 5500 बटा 2। और क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो रेफ्रिजरेटर का कीमत यानी 5x बराबर तो 5500 बटा 2 गुना 5, ऐसे करके हम लोग निकालते चलेंगे। ठीक है, आज के क्लास को हम यहीं रोकते हैं, फिर आगे थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हुए और भी अच्छे क्वेश्चन के कलेक्शन के साथ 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 कोशिश मेरा ये होगा कि आपका प्रैक्टिस भी होता जाए। ठीक है, गुड नाइट, thank you.